हर्दोई की संडीला पुलिस के हाथ एक बड़ी काम्याबी लगी है। पर संडीला कोतवाली टीम ने आसो सराय चुराहे से तीन अभ्युक्तों को गिरफतार किया है। संडीला पूर में हुई लूट की दो घटनाओं का इन्होंने खुलासा भी किया है और सभी को जेल भीजा जा रहा है। यह थाना संडीला के थाना दिच्च और उनकी कीम केरवारा यह तीन अभ्युक्तों को गिंतार किया गया है। और बाकी बुंकतों के दलाश की जा रही है। उनके मॉबाइल के इसाब से उनके उनर का पता लागा करके उसे संपर करके और देखा जाए कि उनके साथ घटना करहा पे हुई। उनके घटनाए करना बताया है। जिनको वेरिफाई किया जा रहा है। इनके कब्जे से एक पाचे मोर साइकल सफेद रंकी वह भी वरामद हुई है। और जिस पर कोई नमबर नहीं पड़ा हुआ है। दो तमंचे और चार कारतूर भी वरामद हुए। इनमें से एक अब्रुक्त काब रावी कितिहास भी है। बाकी काब रावी कितिहास खंगाला जा रहा है। और ये तीनों वित थानक कशोना चत्र करेने वाले है। इसमें इनसे पूस्ताश करके अग्रिभी करवाई कराई गया रही है। और इनका विवन डॉजियर भगरा सा भारा जा रहा है। मैं जैपाली शर्मा चेर्मेन मार्केट कमेटी करनाल। दिवाली के शुब अफसर पर पूरे अर्याना के किसान भाईयों को आठती भाईयों को सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत दिपावली की शुब कामना है। मार्केट कमेटी करनाल की चेर्मेन जैपाल शर्मा की और से सभी परदेश वासियों को धंतेरस, शुब दिपावली तता भाईया दोच के हार्दिक हार्दिक शुब कामना है। मार्केट कमेटी की चेर्मेन जैपाल शर्मा कामना करते हैं कि आपका परिवार सभी खुशाल रहे और धंधान्य से भरपूर रहे। सभी परदेश वासियों को एक बार फिर से चेर्मेन जैपाल शर्मा की और से आप सब खुद दिपावली की फिवेशुब कामना है। जोटी गादन जोटी गादन एसे ही लेटेश कोबरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करे हैंने वाद